यहाँ पर देख सकते हैं आप एक लाख साठ हजार का हमने रेवेन्यू अभी तक इस चैनल से जनरेट कर लिया है। दोस्तों अगर आप YouTube पर काम करना चाहते हो लेकिन आप अपना चेहरा नहीं दिखाना चाहते तो यहाँ पर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बिना अपना चेहरा दिखाए YouTube पर काम कर रहे हैं और लाखों रुपया कमा रहे हैं। अगर आप भी अभी के टाइम पे YouTube channel शुरू करते हो और लाख रुपया कमाने के बारे में सोच रहे हो तो आप बिल्कुल सही वीडियो पे आए हो। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह आप दूसरों का कंटेंट यूज करके अपने चैनल पर अपलोड करते हुए लाखों रुपए महीने कमा सकते हो। सबसे पहले दोस्तों मैं अगर मेरे YouTube channel की बात करूं तो मेरे YouTube channel पर अभी के टाइम पे दस पॉइंट छह मिलियन व्यूज है, मतलब एक करोड़ छह लाख व्यूज हमारे चैनल पर आ गए हैं। अब एक करोड़ छह लाख व्यूज आने के बाद हमारे यहाँ पर एक लाख चौवन हजार सब्सक्राइबर, यहाँ पर देख सकते हैं आप एक लाख साठ हजार का हमने रेवेन्यू अभी तक इस चैनल से जनरेट कर लिया है। तो अगर आप भी इसी तरह से पैसा कमाना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। मैं इस वीडियो में आपको बहुत सारी ऐसी बातें बताऊंगा जिससे आप अपना बिना चेहरा दिखाए एक यूट्यूब चैनल बना सकते हैं और दोस्तों वहां पर हजारों रुपए आप कमा सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि यूट्यूब चैनल बनाने के लिए किसी भी तरह की स्किल की जरूरत नहीं पड़ती आपको। दोस्तों यूट्यूब चैनल बनाने के लिए बहुत सारे साजो सामान की जरूरत नहीं होती आपको। जैसे मेरे पास तो बहुत सारे इक्विपमेंट्स हैं, लेकिन अगर आपके पास एक मोबाइल है और आपके पास केवल एक माइक्रोफोन है, मतलब एक माइक है, यूट्यूब वीडियो बनाने के लिए आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है, वीएन वीडियो एडिटर। दोस्तों वीएन वीडियो एडिटर बिल्कुल फ्री एप्लीकेशन है, इसको आप अपने प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो और इस पर कोई भी वाटरमार्क नहीं आता। तो अब मैं आपको बता देता हूं कि फ्री में कैसे वीडियो आपको बनाना है और कैसे अपने यूट्यूब चैनल पर उसको अपलोड करना है। दोस्तों अभी क्रिकेट टी ट्वेंटी का वर्ल्ड कप चल रहा है और अगर आप टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के ऊपर वीडियो बनाते हो तो आपका वीडियो बहुत ही जल्दी वायरल हो जाएंगे। दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना है मैं आपको सीधी ट्रिक बताने वाला हूं। इसके लिए मैं लेके चलता हूं आपको अपने मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर और वहां पर आपको दिखाऊंगा कि आपको किस तरह से वीडियो बनाने हैं और ऊपर वाले की इच्छा रही तो एक ही वीडियो आपको वायरल हो जाएगा और उसी से आपका मोनेटाइजेशन अनेबल हो जाएगा। तो दोस्तों इसके लिए मेरे पास ये मोबाइल है। तो दोस्तों इस तरह से हमने इस मोबाइल की स्क्रीन रिकॉर्डिंग को स्टार्ट कर दिया है। यहाँ पर मैंने वीएन वीडियो एडिटर को पहले से इंस्टॉल किया हुआ है, तो मैं यहाँ पर आपको इसको खोल के दिखा देता हूँ। तो ये वीएन वीडियो एडिटर हमने यहाँ पर खोल लिया है। वीएन वीडियो एडिटर खोलने के बाद यहाँ पर ये स्किप वाला ऑप्शन आता है, इसको हम यहाँ से स्किप कर देते हैं। ठीक है, तो ये स्किप हो जाने के बाद यहाँ पे एक प्लस का साइन है, इस प्लस के साइन को आप दबाएंगे तो न्यू प्रोजेक्ट में आपको चले जाना है। यहाँ पर दोस्तों आपको कुछ भी नहीं करना, एक फोटो लेना है। अब फोटो आपको कहाँ से लेना है मैं आपको बता देता हूँ। जैसे मान लीजिए आपको क्रिकेट में विराट कोहली का फोटो लेना है तो विराट कोहली के बारे में सर्च करने के लिए आपको गूगल क्रोम पर जाना है। यहाँ पर आपको लिखना है विराट कोहली।
विराट कोहली। तो यहाँ पर विराट कोहली से संबंधित पोस्ट आ जाती है। तो यहाँ पर आपको इमेज वाले ऑप्शन पे चले जाना है। जैसे आप इमेज वाले ऑप्शन पे चले जाओगे तो यहाँ पर पहला ही फोटो आपको नजर आएगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, थ्री डॉट पे क्लिक। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, लॉन्ग प्रेस आपको करना है। लॉन्ग प्रेस आपको यहाँ पर वीडियो पे लो, तो यहाँ फोटो में जैसे आप लॉन्ग प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आपको डाउनलोड इमेज का ऑप्शन आएगा। तो ये इमेज हमारी डाउनलोड हो चुकी है। इसी तरह से आपको दो तीन इमेज विराट कोहली की डाउनलोड कर लेनी है। ये हम यहाँ पे कर लेते हैं। ये हमने इमेज को डाउनलोड कर लिया। हमने यहाँ पर तीन इमेज को डाउनलोड कर लिया है। अब यहाँ पर वापस हम चल चलते हैं वी एन एडिटर पे। तो यहाँ पर फोटो वीडियो के बाद फोटो वाला ऑप्शन आ जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन विराट कोहली के फोटो आ गए हैं। इन तीनों फोटो को आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो देखिए दोस्तों, ये तीनों फोटो हमारे यहाँ पर आ चुके हैं जिस पर विराट कोहली बल्ला लेके ऊपर हाथ कर रहे हैं। तो यहाँ पर अब आपको क्या करना है, मैं आपको एक ट्यूटोरियल बता रहा हूं, मैं पूरा वीडियो बना के नहीं बताऊंगा आपको किस तरह से आपको यूज करना है, वो बाद की बात है कि आपको इसको किस तरह से यूज करना है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर एक साउंड का ऑप्शन आपको नजर आ रहा होगा, प्लस वाला आइकन, यहाँ पर म्यूजिक का ऑप्शन, यहाँ पर आपको म्यूजिक दबाना है। रिकॉर्ड साउंड के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको जैसे रिकॉर्ड साउंड के बटन पे क्लिक करेंगे तो आपको अपनी आवाज यहाँ पे रिकॉर्ड करनी है। मैं आपको रिकॉर्ड करके बता देता हूं। दोस्तों आज क्रिकेट मैच में बहुत ही कमाल हो गया। आज विराट कोहली ने सबके छक्के छुड़ा दिए, पाकिस्तान को हार का मुंह देखना पड़ा। दोस्तों ये आवाज रिकॉर्ड हो चुकी है, आप यहाँ पे प्ले करके देख सकते हैं।
दोस्तों आज क्रिकेट मैच में बहुत ही कमाल हो गया।
बहुत ही कमाल हो गया, आज विराट कोहली ने सबके छक्के छुड़ा दिए, पाकिस्तान को हार का मुंह देखना पड़ा। तो इस तरह से आप वीडियो बना सकते हैं। और वीडियो बनाने के बाद यहाँ पर ऊपर ये वाला बटन है, इसको आप दबाएंगे और यहाँ पर आपको इसका रेजुलेशन और एफ पी एस और फ्रेम रेट, ये सब ऑटोमेटिक सेटअप है, इसको आपको कुछ भी नहीं करना और राइट के बटन पे आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों ये वीडियो रेंडर हो जाएगा, मतलब यहाँ पर एक उदाहरण दे रहा हूँ, और इसको आप एक नया यूट्यूब चैनल बनाकर उस पर अपलोड कर दीजिए। कुछ भी नहीं लग रहा दोस्तों, ना तो इसमें आपको कुछ अपनी तरफ से एफर्ट देना है, कुछ भी नहीं करना, आपको सिर्फ इमेज डाउनलोड करनी है, वीडियो बनाना है और अपने चैनल पर पोस्ट कर देना है। बाकी दोस्तों YouTube खुद अपना काम कर लेगा। अगर अभी के टाइम पे आप इस तरह का चैनल बनाकर पैसे कमाना चाहते हैं तो महीने के आप हजारों रुपए कमा सकते हैं। दोस्तों चार पांच दिन में आपका चैनल मोनेटाइज हो जाएगा अगर आप बढ़िया मेहनत करते हैं तो। आपका अगर कोई भी वीडियो वायरल हो जाता है तो आपके चैनल पर बहुत अच्छे व्यूज आएंगे और आपका चैनल मोनेटाइज हो जाएगा। दोस्तों इसी तरह के वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बाकी मैं आपको अगले वीडियो में मिलता हूँ। धन्यवाद।